पाइथन में अभी तक हमने लिस्ट, टपल, सेट ये डेटर टाइप्स के बारे में बात किया अब हम लोग डिक्ट यानिक डिक्शनेरी डेटर टाइप के बारे में बात करेंगे इसके लिए मैं एक 13 डिक्ट नाम को फोल्डर क्रेट किया है और यहाँ पर जो फर्स एक्जामपल है इसे हम देखते हैं जनरली हम जो भी इनफरमेशन यूज करते हैं उसे कई बार ऐसा की वैल्यू पेर या हम ऐसा बोल सकते हैं नई वाल्यू पेर हमें हैंडल करना होता है जैसे माल लो कि मुझे किसी कंपनी के सीनियर एक्जिकेटिव के या टॉप मेनेजमेंट के कॉन्टेक्ट्स चाहिए तो अगर मैं सिंपल यहाँ कुछ फोन नंबर से लिख देता हूँ कुछ इस तरह से तो यह सफिशिंट नहीं है यह माल लिजे किसी का मुबाइल नंबर है तो हमें बताना पड़ेगा यह कौन है मैनेजर ठीक है यानि कि हमें उसे एक नेम लेबल असाइन करना होगा यह डीटेल किस के बारे में है तो कई बार हम यह information की और value के पेर के form में store करना पड़ता है तो इस तरह की जो need है यह बहुत ही common programming need है और इसके लिए हम लोग dictionary data type का use करते है अगर मुझे number of contacts बस चाहिए तो मैं list create कर सकता हूँ कुछ इस तरह से और उसके अंदर ऐसे several contacts हम लोग comma separate करके लिख सकते है number of contacts different different contacts ठीक है लेकिन अगर हमें यह भी बताना है कि यह contact किसका है ठीक है तो इसके लिए हमारे पास कौन से data type है dict dict हमें allow करता है कि आप यह contact किसका है यह भी बता सकते हो और भी इस तरह से हमें कई बार information handle करनी पड़ती है जैसे हमने का Mohan Kumar now हमने का Ganesh Kumar और Nita Singh इस तरह से अगर मैंने यह नाम लिखे और मान लो कि यह family members है तो आप इनको किस तरह से specify करेंगे कि यह इसमें से कौन क्या role play कर रहा है तो मैंने का self then brother then sister इस तरह से हमने देखा कि यह किन के नाम है यह मैं बता सकता हूँ right एक और बार देखते है मैंने हां लिखा Vinod Kumar 12 56 अब यह क्या details है यह name है यह age है और यह marks है तो आप देख सकते हैं कि मैंने किस तरह से यहाँ पर name value pairs different name value pairs के बारे में आपको बताया तो जो हमारा data type है dictionary वह हम use कैसे करते हैं और हम जो key value pair और name value pair के form में python के सरे से data को handle कर सकते हैं तो यहाँ मैं एक simple example create करता हूँ x और मैंने यहाँ पर इसे एक value assign किया यह just a curly bracket open close है यह curly brackets जो है यह dictionary को show करता है तो हम dictionary कैसे create करते हैं curly brackets के थ्रों इसे समझने के लिए मैंने एक print statement लिखा और हमने कहा type type function में हमने यह variable pass किया और now अब मैं इस code को run करूँगा a.py यह है a.py हमने इसे run किया तो हमने इसका type पूछा कि यह variable x के पास किस type का information है तो class dict तो हमने एक dictionary object create किया in fact मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ हमारे पास एक और function है उसका नाम है alien length function तो इस बार मैं केवल type बस print नहीं करूँगा साथ में length भी print करूँगा तो आपने देखा zero elements length का है यह now हम एक और बात इसके बारे में बता सकते हैं वो है ID तो एक object create होगा जो कि empty है जिसमें हम later on कोई information store कर सकते हैं तो उस dictionary का ID print हो गया है वो display हो गया इस तरह से हमने आपको यह एक example की थूँ बताया कि dictionary जो data type है हमारे पास उसमें किस तरह का information store करने के intention से यह type design है और एक empty dictionary कैसे create करते हैं इसके लिए हमें किस तरह के symbols का use करना है यह मैंने आपको बताया next video में मैं आपको dictionary को use करने के लिए और क्या syntax हम use करते हैं वो बताऊंगे इस वीडियो में इतना ही